दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके instagram में message request show नहीं हो रहा है या हिडन रिक्वेस्ट शो नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करते हैं। आप देखेंगे मैसेज रिक्वेस्ट दिखाई दे रहा है, हिडन रिक्वेस्ट भी दिखाई दे रहा है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस तरह से अगर आपके इंस्टाग्राम अकाउंट में message request show नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप दो से तीन मिनट में ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, नीचे अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। इसके बाद ऊपर में आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है, थोड़ा सा नीचे आते जाना है। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी, मैसेजेस एंड स्टोरी रिप्लाईज, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद ऊपर में आपको एक सेटिंग मिलेगी मैसेज कंट्रोल्स, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी your followers on Instagram, और नीचे में एक और सेटिंग मिलेगी अदर्स ऑन इंस्टाग्राम। तो यहां पर आपको your followers on Instagram, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आप देखेंगे don't receive request पर यह सेट है। यहां पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। तो आपको क्या करना है, इसे यहां पर message request पर सेट कर देना है। मैंने सेट कर दिया मैसेज रिक्वेस्ट पर। अब इसके बाद बैक आना है। इसके बाद यहां पर आप देखेंगे अदर्स ऑन इंस्टाग्राम, इस पर आपको क्लिक करना है। यहां पर भी आपको इसे मैसेज रिक्वेस्ट यहां पर आपको सेट कर देना है। मैंने सेट कर दिया, बैक आ गए। अब यहां पर आप देखेंगे दोनों ही ऑप्शन के सामने रिक्वेस्ट लिखा हुआ है। ये सेटिंग आपको करना है। इसके बाद आपको बैक आ जाना है, आपको प्ले स्टोर में आना है और इंस्टाग्राम को सर्च करके अपडेट कर लेना है। जैसे कि यहां पर हम सर्च करते हैं इंस्टाग्राम, आपको इंस्टाग्राम ऐप को अपडेट भी कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको क्या करना है, इंस्टाग्राम ऐप पर एक सेकंड के लिए इस तरह से लॉन्ग प्रेस करना है और ऐप इन्फो में आ जाना है। ऐप इन्फो में हम आ गए। अब यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहां पर आपको स्टोरेज की सेटिंग मिलेगी, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद नीचे में आपको एक सेटिंग मिलेगी क्लियर कैच, इस पर आपको क्लिक करके कैच फाइल को डिलीट कर देना है। इसके बाद बैक आना है। नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा फोर्स स्टॉप, इस पर आपको क्लिक करके इंस्टाग्राम को फोर्स स्टॉप करना है। इसके बाद रिसेंट ऐप से सभी ऐप को आपको यहां से हटा देना है। ठीक है, इस तरह से हटा देना है। इसके बाद आपको पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करना है और आपको एक बार अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर लेना है। मोबाइल को रिस्टार्ट करने के बाद अगर आप इंस्टाग्राम को ओपन करेंगे, इसके बाद दोस्तों आपको मैसेज रिक्वेस्ट आना शुरू हो जाएगी और जो हिडन रिक्वेस्ट है वो भी आपको दिखना शुरू हो जाएगी, जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं। अगर दोस्तों आप इंस्टाग्राम पर ऑनलाइन होते हुए ऑफलाइन दिखाना चाहते हैं सभी लोगों को, तो फिर आप ये वाला वीडियो जरूर देखना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके जरूर बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा।